हेलो दोस्तों, स्वागत है आप सभी का हमारे यूट्यूब चैनल पर। न्यूजीलैंड और पाकिस्तान के बीच दोस्तों बहुत ही अहम मुकाबला खेला जाना है। उस मुकाबले का पूरा का पूरा शेड्यूल तय होता है सेमीफाइनल का। अगर पाकिस्तान की टीम जीतती है तो रन रेट के हिसाब से दोस्तों यहाँ पर जो न्यूजीलैंड को पीछे छोड़ते हुए पहुँच सकती है सेमीफाइनल में, और अगर न्यूजीलैंड की टीम उस मुकाबले को जीतती है तो पाकिस्तान की टीम बाहर हो जाएगी यहाँ पर सेमीफाइनल की रेस से, और वर्ल्ड कप 2023 में उनका पत्ता यहीं पर साफ हो जाएगा। इसलिए दोस्तों बहुत ही इंपॉर्टेंट मैच है और अपन लोग इस मैच को जैकपॉट बना सकते हैं। जी हाँ दोस्तों, स्मॉल लीग और ग्रैंड लीग दोनों के रूप में यह मुकाबला हम लोगों को बहुत अच्छा खासा प्रॉफिट करवाने वाला है। तो इस मुकाबले की पूरी पिच रिपोर्ट आप लोगों के लिए लेकर आ गए हैं। साथ में आप लोगों के लिए कौन कौन से खिलाड़ी ट्रम्प कार्ड साबित होंगे, कौन से बैट्समैन, कौन से यहाँ पर गेंदबाज होंगे जो आप लोगों को बहुत अच्छे खासे पॉइंट्स देंगे, जिनकी बदौलत जो है दोस्तों आप लोग इतना अच्छा खासा प्रॉफिट कर सकते हैं। और दोस्तों बहुत अच्छा खासा प्रॉफिट उनकी बदौलत आप करेंगे। साथ में आप लोग ये बोलकर भी जाएंगे कि thank you भैया, आपकी वजह से बहुत अच्छा खासा प्रॉफिट हम लोगों ने जो किया है। उसके लिए आप लोगों को मात्र दो ही चीज़ें करनी है। सबसे पहला तो इस वीडियो को पूरा देखना है, और दोस्तों उसके बाद जो मैं अभी लिंक दी है मैंने Telegram चैनल की, जो हमारा Telegram चैनल है उसको ज्वाइन कर लेना है। Telegram चैनल पर आप लोगों को टॉस के बाद बिल्कुल फ्री में हम लोग टीम प्रोवाइड करवाते हैं। और दोस्तों यहाँ पर वीडियो में पूरा स्टेटिक्स, रिसेंट खिलाड़ी कैसा है, हेड टू हेड रिकॉर्ड्स कैसा है, सारा परफॉर्मेंस आप लोगों को दोस्तों बता देते हैं। तो चलिए दोस्तों बात करते हैं यहाँ पर जो है न्यूजीलैंड और दोस्तों पाकिस्तान के बीच मुकाबला खेला जाएगा। वेन्यू की बात करें तो एम चिन्नास्वामी स्टेडियम बेंगलुरु में यह मुकाबला दोपहर दो बजे से शेड्यूल है और वहाँ पर यह मुकाबला खेला जाएगा और दोनों टीमों के लिए बहुत महत्वपूर्ण मुकाबला है। पिच की बात करेंगे दोस्तों तो पिच रिपोर्ट की बात करें तो पिच बैटिंग पिच है और दोस्तों वहाँ पर बैट्समैनों के लिए काफ़ी ज़्यादा मददगार है। फ्लैट पिच एकदम मिल, देखने को मिलती है। बात करें तो यहाँ पर एम चिन्नास्वामी स्टेडियम बेंगलुरु की एवरेज स्कोर 233 रन बने हैं, हाईएस्ट स्कोर तीन सौ तिरासी है छः विकेट के नुकसान पर, और लोएस्ट स्कोर 114 रन है 10 विकेट के नुकसान पर। टोटल मैच अब तक दोस्तों बात करें तो 14 खेले गए हैं, जिसमें से पहले बैटिंग करने वाली टीम ने 15 मुकाबले जीते हैं और बाद में बैटिंग करने वाली टीम ने 21 मुकाबले जीते हुए हैं और 4 मुकाबले यहां पर टाई हुए हैं। यानी कि दोस्तों आप लोग अंदाजा लगा सकते हैं जो टीम बाद में बैटिंग करती है उसको ज़्यादा थोड़ा सा प्रॉफिट है पहले बैटिंग करने की तुलना में। तो दोस्तों जो टीम यहाँ पहले बैटिंग करती है उसको थोड़ा सा घाटा हो सकता है और न्यूजीलैंड की टीम अपने लगातार जो दो मुकाबले हार रही है उन्होंने पहले बैटिंग करते हुए माफ किए दोस्तों चेस करते हुए आ रही है। तो न्यूजीलैंड की टीम चाहेगी कि यहाँ पर जो है हम जो आएँ और जो पहले बैटिंग करें, वो बॉलिंग करें और बाद में जो है अपनी बैटिंग से यहाँ पर जो है अच्छा खासा परफॉर्मेंस करते हैं। वैसे तो दोस्तों यहाँ पर जो बात करें न्यूजीलैंड की टीम भारत के खिलाफ हारी थी पहले बैटिंग करते हुए, उसके बाद साउथ अफ्रीका के खिलाफ मुकाबला हारी बाद चेस करते हुए, और यहाँ पर ऑस्ट्रेलिया के खिलाफ भी दोस्तों चेस करते हुए हारी। तो यहाँ पर न्यूजीलैंड की टीम चाहेगी कि हम लोग आएँ और पहले बैटिंग करें, माफ कीजिए अभी मैंने बॉलिंग बोला तो पहले बैटिंग करें तो उनको बहुत अच्छा खासा प्रॉफिट होगा। यहाँ पर दोस्तों आगे बात करेंगे पिच रिपोर्ट की।
यहाँ पर हेड टू हेड रिकॉर्ड के बारे में बात करें तो दोस्तों न्यूजीलैंड और पाकिस्तान के वर्ल्ड कप के बारे में बात करेंगे तो दोस्तों न्यूजीलैंड की टीम ने दो मुकाबले जीते हैं दोस्तों, लास्ट के पांच मुकाबलों की बात करें और तीन हार चुकी है और पाकिस्तान की टीम एक ही मुकाबले जीती है अपने। दोस्तों बात करें तो लास्ट के पांच मुकाबलों में से वैसे दो मुकाबले जीते हैं पाकिस्तान की टीम, तो पाकिस्तान टीम के भी बहुत अच्छे खासे चांसेस हैं इस वर्ल्ड कप में। और दोस्तों अभी बात करें टोटल मैच की तो सत्रह खेले गए हैं दोनों टीमों के बीच, जिसमें न्यूजीलैंड की टीम ने नौ जीते हैं और पाकिस्तान की टीम सात मुकाबला जीत पाई है और एक मुकाबला नो रिजल्ट में चला गया था। तो दोस्तों दोनों ही टीमें ताकतवर हैं और सेमीफाइनल के लिए बहुत तगड़ा मुकाबला दोनों में हम लोगों को देखने को मिलेगा। जो टीम मुकाबला जीतेगी उसके सेमीफाइनल के दरवाजे खुल जाएंगे और जो हारेगी उसके लगभग दोस्तों सेमीफाइनल के दरवाजे बंद होते हुए नजर आएंगे हम लोगों को। पाकिस्तान की प्लेइंग इलेवन के बारे में बात करें दोस्तों किस प्रकार के ग्यारह खिलाड़ी आप लोगों को खेलते हुए नजर आएंगे पाकिस्तान टीम की तरफ से, तो दोस्तों बात करेंगे यहाँ पर अब्दुल्ला शफीक, फ़खर जमान, बाबर आजम, मोहम्मद रिजवान, सऊद शकील, इफ्तिखार अहमद, सलमान आगा, उसामा मीर, मोहम्मद वसीम, शाहीन अफरीदी और हैरिस राउफ। ये ग्यारह खिलाड़ी आप लोगों को खेलते हुए नजर आएंगे, जिसमें सलमान आगा की जगह हो सकता है दोस्तों शादाब खान आप लोगों को खेलते हुए नजर आएँ। वाइस कैप्टन भी है टीम के, तो वही आप लोग खेलते हुए नजर आ सकते हैं सलमान आगा की जगह। अन्यथा इस प्रकार की ही ग्यारह खिलाड़ियों की टीम आप लोगों को खेलते हुए नजर आएगी पाकिस्तान की, जिसमें दोस्तों कौन कौन से खिलाड़ी आप लोगों के लिए ट्रम्प कार्ड है उसके बारे में भी आगे बात करेंगे। कौन से बॉलर्स, कौन से बैट्समैन, किसको कप्तान बनाए, किसको वाइस कैप्टन बनाए, सारी जानकारी आगे वीडियो में बताएंगे। साथ में आप लोग अपनी ग्यारह खिलाड़ियों की किस प्रकार की टीम बना सकते हैं उसके बारे में भी आप लोग यहाँ पर जानकारी देंगे। और दोस्तों अगर आप लोगों ने अपने भाई को अब तक INSTAGRAM पर फॉलो नहीं किया तो फॉलो कर लें। यहाँ पर आप लोगों को फैंटेसी टीम से रिलेटेड कोई भी डाउट हो तो दोस्तों आप लोग वहाँ पर पूछ सकते हैं। फॉलो करके कैसी भी आप लोगों को जानकारी चाहिए वहाँ पर बिल्कुल फ्री में मैं प्रोवाइड करवा दूंगा। सिर्फ फॉलो करना है, मैसेज करते ही आप लोगों का रिप्लाई मिल जाएगा। और दोस्तों सबसे अहम जानकारी आप लोगों के पॉइंट ऑफ व्यू से देखा जाए तो दोस्तों यहाँ पर जो आप लोगों ने अब तक हमारा अगर Telegram चैनल नहीं किया है तो दोस्तों हमारा Telegram चैनल ज्वाइन करना है, जिसकी लिंक डिस्क्रिप्शन में दी हुई है। यहाँ पर क्या होता है दोस्तों, आप लोगों को जो बिल्कुल फ्री में हम लोग टीम प्रोवाइड करवाते हैं, साथ में क्रिकेट की एक से एक अपडेट वहाँ पर आप लोगों को मिलती रहती है। जो व्यक्ति हमारे साथ जुड़े हुए हैं उनके स्क्रीनशॉट्स भी वहाँ पर जो है जो विनिंग करते हैं उसके भी हम वहाँ पर शेयर करते रहते हैं। तो हमारा Telegram चैनल ज्वाइन कर लें जिसकी लिंक डिस्क्रिप्शन में दी हुई है। आगे दोस्तों न्यूजीलैंड की प्लेइंग इलेवन किस प्रकार की हो सकती है उसके बारे में बात करेंगे। तो दोस्तों न्यूजीलैंड की प्लेइंग इलेवन के बारे में बात करें तो Will Young, Devon Conway, Rachin Ravindra, Daryl Mitchell, Tom Latham, Glenn Phillips, Jimmy Neesham, Mitchell Santner, Matt Henry, Tim Southee और ट्रेंट बोल्ट। ये ग्यारह खिलाड़ी आप लोगों को बात करें तो न्यूजीलैंड टीम की तरफ से खेलते हुए नजर आएंगे, जिसमें दोस्तों आप लोगों के लिए ट्रम्प कार्ड खिलाड़ी कौन कौन से हैं उनके बारे में भी आगे बात करेंगे। और दोस्तों रिसेंट फॉर्म किस प्रकार का रहा है खिलाड़ियों का, इसके बारे में भी आप लोगों को पूरी जानकारी बताएंगे।
आगे दोस्तों न्यूजीलैंड के प्लेयर्स का स्टेट्स देख लीजिए, आप लोगों के लिए लेकर आ गए हैं। कौन कौन से न्यूजीलैंड के खिलाड़ी आप लोगों के लिए ट्रंप कार्ड है उसके बारे में भी बात करते हैं। डेवन कॉनवे की बात करेंगे दोस्तों रिसेंट फॉर्म की तो जीरो अट्ठाईस जीरो बीस पैंतालीस बत्तीस इंग्लैंड के खिलाफ एक मुकाबले में रन बनाने के बाद डेवन कॉनवे का बैट इतना अच्छा बोल नहीं रहा है। और दोस्तों बेहद जल्द यहाँ पर जो आउट होते हुए नजर आ रहे हैं डेवन कॉनवे। तो दोस्तों इनको टीम में अपन रख लेना है, चांसेस हैं कि पाकिस्तान के खिलाफ रिकॉर्ड तगड़ा है और दोस्तों यहाँ पर जो अच्छा खासा परफॉर्मेंस कर सकते हैं। हेड टू हेड मुकाबले की बात करेंगे तो चार मैचों में एक सौ तिरपन रन बनाए हैं, अड़तीस पॉइंट पच्चीस की एवरेज से डेवन कॉनवे ने। वेन्यू पर एक भी मुकाबला नहीं खेला है डेवन कॉनवे ने। Will young की बात करेंगे अगले एक और ओपनर यहाँ पर न्यूजीलैंड टीम की तरफ से, तो रिसेंट फॉर्म की बात करें तो तैंतीस बत्तीस सत्रह चौवन सत्तर इस प्रकार का इनका रिसेंट फॉर्म है। और हेड टू हेड छः मुकाबले खेले हैं जिसमें दो सौ चालीस रन बनाए हैं, अड़तालीस के एवरेज से वेन्यू पर कोई मुकाबला नहीं खेला है Will young ने। आगे बात करेंगे दोस्तों रचिन रविंद्र की, जो दोस्तों ट्रंप कार्ड खिलाड़ी हैं हम लोगों के लिए और कैप्टनसी वाइस कैप्टन का भी एक दमदार दोस्तों विकल्प है हम लोगों के लिए और बहुत ही दमदार खिलाड़ी दोस्तों हम लोगों के लिए ट्रंप कार्ड प्लेयर और बॉलिंग बैटिंग दोनों से पॉइंट्स हम लोगों को देते हुए नजर आते हैं। रचिन रविंद्र ओवर कर आए हैं न्यूजीलैंड टीम की तरफ से। सबसे यहाँ पर दोस्तों बात करें तो इन्फॉर्म प्लेयर हैं रचिन रविंद्र अभी की न्यूजीलैंड टीम की तरफ से। इनके रिसेंट फॉर्म की बात करें तो नौ एक सौ सोलह पचहत्तर बत्तीस रन एक पे नौ इक्यावन इस प्रकार का इनका रिसेंट फॉर्म है। हेड टू हेड चार मैचों में एक सौ चौंतीस रन बनाए हैं और चार विकेट निकाले हैं। वेन्यू पर कोई मुकाबला नहीं खेला रचिन रविंद्रा ने। यहाँ पर डेरिल मिचेल के बारे में बात करेंगे दोस्तों रिसेंट फॉर्म की तो चौबीस चौवन एक सौ तीस एक और दोस्तों एट्टी नाइन यानी कि नवासी इस प्रकार का डेरिल मिचेल का जो दोस्तों रिसेंट फॉर्म है। और हेड टू हेड आठ मैचों आठ मैचों में चार सौ अट्ठाईस रन बनाए हैं इकसठ पॉइंट चौदह की एवरेज से। वेन्यू पर कोई मुकाबला नहीं खेला है अब तक डेरिल मिचेल ने। इस प्रकार का डेरिल मिचेल का रिसेंट फॉर्म है। आगे दोस्तों बात करेंगे टॉम लेथम की। टॉम लेथम के बारे में बात करें दोस्तों रिसेंट फॉर्म की तो चार इक्कीस पाँच अड़सठ और तिरपन इस प्रकार का टॉम लेथम का दोस्तों परफॉर्मेंस रहा है इस वर्ल्ड कप में। और दोस्तों इतना अच्छा परफॉर्मेंस नहीं जा रहा है टॉम लेथम का, मात्र एक दोस्तों यहाँ पर जो माफी दो अर्धशतक ही लगाए हुए हैं जिसके लिए टॉम लेथम जाते जाने जाते न्यूजीलैंड टीम की मैं दोस्तों उस प्रकार का खेल नहीं दिखा पा रहे हैं टॉम लेथम। यहाँ पर हेड टू हेड सत्रह मुकाबलों में चार सौ नवासी रन बनाए हैं अट्ठाईस पॉइंट छिहत्तर के एवरेज से और वेन्यू पर कोई मुकाबला नहीं खेला है टॉम लेथम ने। ग्लेन फिलिप्स के बारे में बात करेंगे दोस्तों, ये ट्रंप कार्ड खिलाड़ी हैं हम लोगों के लिए, बॉलिंग बैटिंग फील्डिंग सबसे पॉइंट्स हम लोगों को देते हुए नजर आएंगे। फोर डी प्लेयर हैं और जो दोस्तों हमारी टीम में रहने रहेंगे ही रहेंगे हंड्रेड से टेन परसेंट ग्लेन फिलिप्स, इनको टीम में पिक कर लेना है। इनके रिसेंट फॉर्म की बात करें तो साठ बारह तेईस इकहत्तर सोलह इस प्रकार का इनका रिसेंट फॉर्म है। हेड टू हेड चार मैचों में एक सौ छः रन बनाए हैं पैंतीस पॉइंट तैंतीस के एवरेज और वेन्यू पर कोई मुकाबला नहीं खेला है ग्लेन फिलिप्स ने।
जिमी नीशम के बारे में बात करेंगे दोस्तों रिसेंट फॉर्म की जीरो अट्ठावन चौदह तैंतीस ग्यारह इस प्रकार का जिम्मी नीशम का रिसेंट फॉर्म है। हेड टू हेड चार मैचों में एक सौ अट्ठावन रन बनाए हैं, एक विकेट निकाला है और वेन्यू पर कोई मैच नहीं खेले हैं जिमी नीशम। आगे बात करेंगे दोस्तों मिचेल सैंटनर की। मिचेल सैंटनर भी ट्रंप कार्ड खिलाड़ी हम लोगों के लिए। यहाँ पर रिसेंट फॉर्म जीरो विकेट, दो विकेट, एक विकेट, तीन विकेट, एक विकेट। हेड टू हेड बारह मैचों में एक सौ इक्यावन रन बनाए हैं, ग्यारह विकेट लिए हुए हैं और वेन्यू पर कोई मुकाबला नहीं खेला है अब तक दोस्तों। बात करें तो मिचेल सैंटनर ने। टिम साउदी के बारे में बात करेंगे दोस्तों, उन्होंने अभी अभी कमबैक किया है पिछले मुकाबले में, लेकिन विकेट निकाल दिए तो दो विकेट लिए हुए थे पिछले मुकाबले में। तो दोस्तों टिम साउदी भी अच्छे खासे खिलाड़ी हैं हम लोगों के लिए। रिसेंट फॉर्म की बात करेंगे टिम साउदी के तो दो wicket, zero wicket, दो विकेट, दो विकेट, दो विकेट। हेड टू हेड दस मैचों में पंद्रह विकेट निकाले और वेन्यू पर कोई मुकाबला नहीं खेला है अब तक टिम साउदी ने। मैट हेनरी के बारे में बात करेंगे दोस्तों, मुश्किल है, हो सकता है कि इनकी जगह आप लोग लॉकी फर्गूसन खेलते हुए नजर आए, क्योंकि ये चोटिल हो चुके थे पिछले मुकाबले में। हो सकता है लॉकी फर्गूसन इनके जगह आप लोग खेलते हुए नजर आए, लेकिन अभी कोई ऑफिशियली नहीं हुआ है। हो सकता है इनकी रिकवरी हो तो ये भी खेलते हुए नजर आप लोगों को आ सकते हैं। मैट हेनरी के बारे में बात करें रिसेंट फॉर्म की zero wicket, एक विकेट, एक विकेट, एक विकेट, दो विकेट। हेड टू हेड दस मैचों में सोलह विकेट निकाले, वेन्यू पर कोई मैच नहीं खेला है मैट हेनरी ने। आगे दोस्तों ट्रेंट बोल्ट के बारे में बात करेंगे दोस्तों, आप लोग लिख के ले लीजिए, दो प्लस विकेट लेंगे ट्रेंट बोल्ट इस मुकाबले में। हंड्रेड से टेन परसेंट प्रोडिक्शन के साथ बोलता हूँ। यहाँ पर रिसेंट फॉर्म की बात करें तो एक विकेट, तीन विकेट, एक विकेट, दो विकेट, दो विकेट। हेड टू हेड दस मैचों में यहाँ पर दोस्तों बीस विकेट निकाले और वेन्यू पर कोई मुकाबला नहीं खेला ट्रेंट बोल्ट ने। पाकिस्तान के खिलाफ बहुत शानदार गेंदबाजी करते हैं ट्रेंट बोल्ट, तो इनको टीम में पिक कर लेना है बतौर ट्रम्प कार्ड खिलाड़ी। दोस्तों बहुत अच्छा खासा पॉइंट हम लोगों को भर भर किया पॉइंट देने वाले हैं ट्रेंट बोल्ट। आगे दोस्तों बात करेंगे आप जो पाकिस्तान प्लेयर्स के स्टेट्स के बारे में बात करें, ओडीआई स्टेट्स किस प्रकार का रहा है, कौन सा खिलाड़ी दोस्तों किस प्रकार का यहाँ पर जो बात करेंगे तो रिकॉर्ड रहा है किस प्रकार का रिसेंट फॉर्म है उसके बारे में बात करते हैं। रिसेंट फॉर्म के बारे में बात करें फ़खर जमान की तो इक्यासी बारह बाईस चार सत्ताईस इस प्रकार का फ़खर जमान का रिसेंट फॉर्म है और पिछले मुकाबले में आकर ये अपनी फॉर्म दिखा दी और इक्यासी रन मार दी बांग्लादेश के खिलाफ। हेड टू हेड छः सोलह मुकाबले खेले हैं जिसमें सात सौ अड़सठ रन बनाए हैं उनसठ पॉइंट आठ के एवरेज से और वेन्यू पर अब तक कोई मुकाबला नहीं खेला है फ़खर जमान ने। अब्दुल्ला शफीक की बात करेंगे दोस्तों रिसेंट फॉर्म की तो अड़सठ नौ अट्ठावन चौंसठ बीस एक सौ तेरह इस प्रकार का अब्दुल्ला शफीक का रिसेंट फॉर्म है। हेड टू हेड तीन मैचों में चालीस रन बनाए हैं तैतीस तेरह पॉइंट तैंतीस के एवरेज और वेन्यू पर कोई मुकाबला नहीं खेला अब्दुल्ला शफीक ने। ये भी अच्छे खिलाड़ी हैं और दोस्तों अच्छा खासा पॉइंट हम लोगों को भर भर के दे सकते हैं। ध्यान रहे दोस्तों अभी मैं आप लोगों को ग्यारह खिलाड़ियों का कॉम्बिनेशन बनाऊंगा कि इस प्रकार के कॉम्बिनेशन के साथ आप लोग अपने प्लेइंग इलेवन जो फैंटेसी टीम के अंदर बना सकते हैं। तो धैर्य रखें और वीडियो को पूरा देख लें, वीडियो पूरी देख ली तो गारंटी के साथ आप लोग बहुत अच्छा खासा प्रॉफिट कर सकते हैं। यहाँ पर दोस्तों आगे बात करेंगे हम लोग जो पाकिस्तान प्लेयर्स के स्टेट्स के बारे में बात करें तो बाबर आजम की। बाबर आजम दोस्तों इस टीम के दोस्तों स्तंभ खिलाड़ी हैं और यहाँ पर जो है वर्ल्ड कप में अपने रंग में फिर से आ चुके हैं। लगभग दोस्तों यहाँ पर जो है तीन अर्धशतक लगा चुके हैं वर्ल्ड कप में और बाबर आजम शुरू में इतने अच्छे खासे फॉर्म में नहीं थे लेकिन अब आ चुके हैं और दोस्तों टीम को संभालने का पूरा काम कर रहा है बाबर आजम। रिसेंट फॉर्म की बात करें तो नौ पचास चौहत्तर अठारह पचास दस इस प्रकार का बाबर आजम का रिसेंट फॉर्म है।
हेड टू हेड उन्नीस मैचों में दोस्तों आठ सौ अट्ठाईस रन बना चुके हैं, छियालीस के एवरेज और वेन्यू पर एक मैच में अठारह रन बना है बाबर आजम ने। मोहम्मद रिजवान के बारे में बात करेंगे दोस्तों, दोनों खिलाड़ी आप लोग लिख के ले लीजिए, 50 प्लस स्कोर करते हुए आप लोगों को नजर आ सकते हैं मोहम्मद रिजवान प्लस बाबर आजम। यहाँ पर दोस्तों बात करेंगे मोहम्मद रिजवान के रिसेंट फॉर्म की तो 26, 31, 8, 46, 49, 131 इस प्रकार का मोहम्मद रिजवान का रिसेंट फॉर्म है। हेड टू हेड दस मैचों में चार सौ बासठ रन बनाए, सतहत्तर विकेट, यहाँ पर माफ कीजिए दोस्तों सतहत्तर के एवरेज से चार सौ बासठ रन बनाए हुए हैं मोहम्मद रिजवान ने। वेन्यू पर एक मैच खेला है जिसमें छियालीस रन बनाए हैं मोहम्मद रिजवान की बात करें तो। सऊद शकील के बारे में बात करेंगे दोस्तों रिसेंट फॉर्म की तो बावन, पच्चीस, तीस, छः, इकतीस इस प्रकार का सऊद शकील का रिसेंट फॉर्म है। हेड टू हेड एक मैच में पचहत्तर रन बनाए, पचहत्तर के एवरेज से वेन्यू पर एक मुकाबला खेला है जिसमें तीस रन बनाए हुए हैं सऊद शकील ने। इफ्तिखार अहमद के बारे में बात करेंगे दोस्तों रिसेंट फॉर्म की सत्रह रन एक विकेट, इक्कीस, चालीस, छब्बीस, चार और हेड टू हेड तीन मैचों में एक सौ उनतीस रन बनाए हैं। वेन्यू पर एक मैच खेला है जिसमें छब्बीस रन बना चुके हैं इफ्तिखार अहमद। आगे दोस्तों मोहम्मद नवाज के बारे में बात करेंगे दोस्तों, मोहम्मद नवाज की रिसेंट फॉर्म के बारे में बात करें तो चौबीस, चौदह, चार, उनतालीस, पचास, हेड टू हेड आठ मैचों में तिरपन रन बनाए हैं, छः विकेट भी निकाले हुए हैं। हो सकता है दोस्तों मोहम्मद नवाज आप लोग ड्रॉप होते हुए नजर आए, शादाब खान की जगह आप लोग प्लेइंग इलेवन में खेलते हुए नजर आ सकते हैं। ओसामा मीर के बारे में बात करेंगे दोस्तों, यहाँ पर रिसेंट फॉर्म की तो एक विकेट, दो विकेट, जीरो विकेट, एक विकेट, दो विकेट, हेड टू हेड सात मैच में तेरह विकेट निकाले हैं। वेन्यू पर एक मैच खेला जिसमें एक विकेट निकाला है ओसामा मीर ने। मोहम्मद वसीम जूनियर के बारे में बात करेंगे दोस्तों, ट्रम्प कार्ड खिलाड़ी हम लोगों के लिए, यहाँ पर तेज गेंदबाजों के लिए ही मदद थोड़ी सी ज़्यादा मिलेगी। बात करें तो बेंगलुरु के एम चिन्नास्वामी जो स्टेडियम है वहाँ पर मोहम्मद वसीम ने पिछले मुकाबले में शानदार गेंदबाजी की थी। इस मुकाबले की बात करें दोस्तों रिसेंट फॉर्म की इनकी, तो दोस्तों यहाँ पर बात करेंगे पहले रिसेंट फॉर्म को छोड़ते हैं, बात करें दोस्तों मोहम्मद वसीम की, तो इस मुकाबले में आप लोग लिख के ले लीजिए एक से ज़्यादा विकेट लेते हुए नजर आ सकते हैं मोहम्मद वसीम, क्योंकि दोस्तों उछाल भरी पिचों पर काफ़ी ज़्यादा मदद मिलती है मोहम्मद वसीम जूनियर को। उनके रिसेंट फॉर्म की बात करें तो तीन विकेट, दो विकेट, एक विकेट, एक विकेट, जीरो विकेट और हेड टू हेड सात मैचों में ग्यारह विकेट निकाले हैं। वेन्यू पर कोई मुकाबला नहीं खेला है मोहम्मद वसीम जूनियर ने। शाहीन अफरीदी के बारे में बात करेंगे रिसेंट फॉर्म की तो तीन विकेट, तीन विकेट, एक विकेट, पाँच विकेट, दो विकेट इस प्रकार का शाहीन अफरीदी का रिकॉर्ड है। हेड टू हेड आठ मैचों में यहाँ पर दोस्तों वहाँ बीस विकेट निकाले हैं और वेन्यू पर एक मैच खेला है जिसमें पाँच विकेट निकाले हैं। यहाँ पर दोस्तों यहाँ पर आर चपका लेकिन दोस्तों डब्ल्यू चपना था क्योंकि विकेट लिए हुए उन्होंने बीस आठ मैचों के अंदर शाहीन अफरीदी ने। हैरिस राउफ के बारे में बात करेंगे दोस्तों रिसेंट फॉर्म की तो दो विकेट, दो विकेट, जीरो विकेट, तीन wicket, zero wicket, head to head आठ मैचों में दस विकेट निकाले हैं। वेन्यू पर एक मैच खेला है जिसमें तीन विकेट निकाले हैं हैरिस राउफ ने। यहाँ पर दोस्तों आप दोस्तों प्लेइंग इलेवन जो हमारी फैंटेसी टीम की रहेगी ग्यारह खिलाड़ियों कॉम्बिनेशन के साथ किस प्रकार की रहेगी उसके बारे में बात कर लेते हैं, किसको कप्तान वाइस कप्तान करना है उसके बारे में भी बात करेंगे। यहाँ पर हमारी टीम में है दोस्तों Devon Conway, Mohammad Rizwan, Babar Azam, Daryl Mitchell, Abdullah Shafique, Mitchell Santner, Glenn Phillips, Rachin Ravindra, Trent Boult, Shaheen Afridi और हैरिस राउफ। ये ग्यारह खिलाड़ी हमारी टीम में हैं, जिसमें कप्तान हमने शाहीन अफरीदी को रखा है, वाइस कैप्टन बाबर आजम है। ध्यान रहे दोस्तों, इस प्रकार के कॉम्बिनेशन के साथ अगर आप लोग जाते हैं तो रियल और स्मॉल लीग दोनों में आप लोग बहुत अच्छा खासा प्रॉफिट कर सकते हैं। आप लोगों को बता दें कि इस प्रकार के कॉम्बिनेशन से ही आप लोग जा सकते हैं और जो खिलाड़ी इनमें से नहीं खेलेगा उसकी अपडेट आप लोगों को Telegram पर मिल जाएगी। टॉस के बाद मैं वहाँ पर आप लोगों के लिए एक्टिव रहता हूँ और पूरी जानकारी आप लोग देता हूँ। बिल्कुल फ्री में टीम भी प्रोवाइड करवाते हैं। हो सकता है कैप्टन वाइस कैप्टन पिच के मुताबिक कौन सी टीम पहले बैटिंग करती है, बाद में बैटिंग करती है, उसके मुताबिक हम लोग कैप्टन वाइस कैप्टन भी चेंज कर सकते हैं। हाल फिलहाल दोस्तों हम लोगों ने इस प्रकार की फैंटेसी टीम आप लोगों के लिए तैयार की है ग्यारह खिलाड़ियों की। इस कॉम्बिनेशन से आप लोग जा सकते हैं, उससे भी आप लोग बहुत अच्छा खासा प्रॉफिट कर सकते हैं। तो दोस्तों उम्मीद करता हूँ आप लोग इस प्रकार के कॉम्बिनेशन से बहुत अच्छा खासा प्रॉफिट जरूर करेंगे।